गोवा को कौन नहीं जानता, पूरी दुनिया में ये अपने खूबसूरत समुद्र के किनारों के लिए बहुत ही फेमस है। यहाँ हर साल लाखों की संख्या में देश से लेकर विदेशी टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं। गोवा एरिया के हिसाब से भारत का सबसे छोटा राज्य है और जनसंख्या के हिसाब से भारत का चौथा सबसे छोटा राज्य है। इसके अलावा गोवा सदियों से भारत का एक प्रमुख व्यापारिक बंदरगाह रहा है। वैसे तो भारत को उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों से आज़ादी मिल गई थी, लेकिन क्या आपको पता है कि उस समय गोवा भारत का हिस्सा नहीं था। गोवा को भारत की स्वतंत्रता के चौदह साल बाद आज़ादी मिली। तो आज के इस वीडियो में हम गोवा पे ही बात करने वाले हैं कि गोवा को भारत का हिस्सा कैसे बनाया गया, गोवा को आज़ादी कब और कैसे मिली, किन किन लोगों का इसमें योगदान रहा और गोवा ही भारत का वो राज्य है जिसे सबसे ज़्यादा समय तक गुलामी झेलनी पड़ी। इसके अलावा बहुत कुछ जानेंगे आज के इस वीडियो में, तो इस वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा। अगर आपको इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बने हुए बेल आइकन पर क्लिक करें मेरे आने वाली नई वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। वास्को डी गामा के आने से पहले गोवा में बीजापुर के सुल्तान यूसुफ आदिल शाह का शासन था और सुल्तान के इस शासनकाल में ही सन चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा भारत आए, जो एक पुर्तगाली थे। और कुछ सालों बाद साल पंद्रह सौ दस में पुर्तगालियों ने अपने एक लोकल सपोर्टर दीमिया की मदद से सुल्तान को युद्ध में हरा दिया और गोवा पे अपना अधिकार जमा लिया। पुर्तगालियों ने वेला गोवा में एक स्थायी राज्य की स्थापना की और यही वो दिन था जब गोवा में पुर्तगालियों का शासन शुरू हुआ। और पंद्रह सौ दस में शुरू हुआ पुर्तगालियों का यह शासन गोवा को चार सौ इक्यावन सालों तक झेलना पड़ा। फिर साल अठारह सौ तैंतालीस में पुर्तगालियों ने वेला गोवा की जगह पंजिम को अपने राज्य की राजधानी बनाई और तब तक यानी अठारहवीं सदी तक पुर्तगालियों ने वर्तमान गोवा का लगभग ज़्यादातर हिस्सा हड़प लिया था। उस दौर की कुछ किताबों के अनुसार उस समय पुर्तगालियों का शासन अंग्रेजों से भी बदतर था। और फिर आज़ादी का समय आया। हिंसा और बंटवारे के साथ भारत को तो आज़ादी मिल गई, लेकिन गोवा को आज़ादी नहीं मिली। गोवा तब भी पुर्तगालियों के कब्जे में था। यहाँ तक कि साल उन्नीस सौ चौवन में पौंडीचेरी भी फ्रांसीसियों से आज़ाद हो गया, लेकिन गोवा को तब भी आज़ादी नहीं मिली। और उस समय दमन और दीव भी गोवा का हिस्सा हुआ करता था। वैसे तो गोवा को आज़ाद कराने की मांग आज़ादी से काफ़ी पहले ही शुरू हो चुकी थी, लेकिन तब बड़े-बड़े दिग्गज लोग अंग्रेज़ों को भारत से निकालने में लगे हुए थे। भारत की आज़ादी के बाद भारत सरकार द्वारा बार-बार रिक्वेस्ट करने पे भी पुर्तगालियों ने गोवा को आज़ाद नहीं किया। सरकार के बार-बार कहने पे भी कि अब तो अंग्रेज़ भी भारत छोड़ के जा चुके हैं, अब आप भी जाइए, लेकिन पुर्तगालियों ने उनकी एक भी बात नहीं सुनी।
15 जून 1946 को बीमार हालत में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने पहली बार पुर्तगाली शासन को चुनौती दी। इससे पहले गोवा में किसी ने भी आज़ादी के लिए आंदोलन नहीं किया था। 15 जून 1946 को पंजिम में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की एक सभा हुई। सभा में पुलिस वालों ने टैक्सी वालों को मना कर दिया, इसलिए राम मनोहर लोहिया जी घोड़ा गाड़ी से सभा स्थल पर पहुंचे। वहां तेज बारिश हो रही थी, बीस हज़ार की जनता थी और सामने पुर्तगालियों के सैनिक बंदूकें लिए खड़े थे। डॉक्टर लोहिया की इस सभा में तय हुआ कि 18 जून से सविनय अवज्ञा प्रारंभ होगा। उस चौराहे पर पहली बार भारत का तिरंगा फहराया गया। वो चौराहा आज लोहिया के नाम से फेमस है। और इसके साथ ही 500 वर्ष के इतिहास में गोवा में पहली बार आज़ादी का आंदोलन शुरू हुआ, जिसकी वजह से पुर्तगालियों ने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया को गिरफ्तार कर लिया और उनकी गिरफ्तारी के बाद पूरा गोवा युद्ध स्थल बन गया। पंजिम थाने पर जनता ने धावा बोलकर डॉक्टर लोहिया को छुड़वाने की कोशिश की, लेकिन वो असफल हुए। उनकी गिरफ्तारी का उस समय महात्मा गांधी ने भी पुरजोर विरोध किया। गिरफ्तारी का जनता में विरोध देखते हुए और माहौल ज़्यादा गर्म न हो, इससे पहले पुर्तगालियों ने डॉक्टर लोहिया को गोवा की बॉर्डर पर ले जाकर रिहा कर दिया और रिहाई के बाद लोहिया पर गोवा में प्रवेश पर पाँच साल का प्रतिबंध लगा दिया। पर डॉक्टर लोहिया ने तीन महीने बाद दोबारा गोवा लौटने का वादा किया, लेकिन दिसंबर 1946 आते आते भारत के दूसरे हिस्सों में सांप्रदायिक हिंसा फैलने लगी और लोहिया गोवा नहीं आ सके। वह महात्मा गांधी जी के साथ हिंसा की आग को बुझाने में लगे हुए थे। फिर भी कुछ समय बाद डॉक्टर लोहिया दोबारा गोवा गए, लेकिन उन्हें रेलवे स्टेशन से ही गिरफ्तार कर लिया गया और गांधी जी ने दोबारा उनकी गिरफ्तारी का विरोध किया, जिस कारण 10 दिन उन्हें जेल में रखने के बाद दोबारा गोवा की सीमा पर ले जाकर रिहा कर दिया। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि गोवा की आज़ादी के इस आंदोलन में लोहिया जी को सिर्फ गांधी जी का ही समर्थन मिला था। कांग्रेस पार्टी के नेहरू जैसे बड़े नेताओं का ध्यान गोवा पर नहीं था। उनका मानना था कि गोवा की वजह से अंग्रेज़ों के खिलाफ चल रहे आज़ादी की लड़ाई में ध्यान भटकेगा। लेकिन राम मनोहर लोहिया जी कहाँ रुकने वाले थे। उन्होंने गोवा के कई जिलों का दौरा किया, आज़ादी की भावनाओं को रखने वाले लोगों को संगठित करना शुरू किया। उन्होंने मुंबई में बसे गोवा के लोगों को इकट्ठा किया और आंदोलन की तैयारी में जुट गए। गोवा के लोग चाहते थे कि आज़ादी के इस आंदोलन में डॉक्टर लोहिया उनका नेतृत्व करे, लेकिन फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में नेहरू जी ने यहाँ तक कह दिया था कि गोवा की आज़ादी का आंदोलन महत्वहीन है और नेहरू जी के इस बयान के साथ गोवा की आज़ादी का आंदोलन मुरझाने लगा। लेकिन तब तक गोवा के लोगों ने गोवा से पुर्तगालियों को बाहर निकालने का मन बना लिया था, क्योंकि राम मनोहर लोहिया ने गोवा के लोगों के दिलों में आज़ादी के आंदोलन की जो चिंगारी लगाई थी उसका असर अब दिखने लगा था, जिस कारण पुर्तगालियों के शासन से परेशान गोवा के लोगों ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम से प्रेरणा ली और खुद को संगठित करना शुरू कर दिया। और उसी समय गोवा से पुर्तगालियों को निकालने के लिए एक क्रांतिकारी दल सक्रिय हुआ, जिसका नाम था आज़ाद गोमांतक दल। दरअसल गोमांतक गोवा का पुराना नाम है।
जिसमें विश्वनाथ लवांडे, नारायण हरि नायक, दत्तात्रेय देशपांडे और प्रभाकर सिनारी ने इसकी स्थापना की थी। लेकिन इनमें से कई क्रांतिकारियों को पुर्तगालियों ने गिरफ्तार करके लंबी सज़ा सुनाई और इनमें से कुछ लोगों को अफ्रीकी देश अंगोला की जेलों में रखा गया। पर विश्वनाथ लवांडे और प्रभाकर सिनारी जेल से भागने में कामयाब हुए और लंबे समय तक क्रांतिकारी आंदोलन चलाते रहे। फिर साल उन्नीस सौ चौवन में भारत समर्थक गोवा के आंदोलनकारियों ने दमन और दीव को पुर्तगालियों से आज़ाद करवा लिया और यहाँ से आज़ादी का आंदोलन और तेज हुआ। और उसी साल लोहिया जी के प्रेरणा से गोवा विमोचन सहायक समिति का गठन हुआ, जिसमें सत्याग्रह और सविनय अवज्ञा के आधार पर आंदोलन चलाया, जिसमें महाराष्ट्र और गुजरात के सोशलिस्ट पार्टी के मेंबर का भी फुल सपोर्ट रहा। फिर साल 1955 में करीब 3000 से ज़्यादा सत्याग्रहियों ने गोवा की आज़ादी के लिए आंदोलन शुरू किया, जिसके बाद पुर्तगाल की सेना ने आंदोलन को कुचलने के लिए हिंसक रूप लिया। इस हिंसा में काफ़ी लोग मारे गए, लेकिन अब चिंगारी आग का रूप ले चुकी थी। और इसके साथ ही भारत सरकार ने 1 सितंबर 1955 से पुर्तगाल के साथ सारे पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक रिलेशन ख़त्म कर दिए और पुर्तगाल को गोवा से बाहर करने के लिए भारत ने गोवा और दमन एंड दीव के बीच ब्लॉकेज कर दिया और उनके साथ व्यापार भी पूरी तरह से बंद कर दिया। लेकिन पुर्तगालियों ने भारत के साथ व्यापार बंद होने के बाद पाकिस्तान से चावल और सब्जियां, श्रीलंका से चाय, नीदरलैंड से आलू और पुर्तगाल से वाइन मंगवाना शुरू कर दिया। यानी कि अब भारत और पुर्तगाल के बीच तनाव बढ़ता जा रहा था। और इसी दौरान डॉक्टर लोहिया के कुछ युवा समाजवादी शिष्य इस आंदोलन में कूद पड़े। इन लोगों में सबसे अहम नाम था मधु लीमिया का, जिन्होंने गोवा की आज़ादी के लिए साल 1955 से उन्नीस सौ सत्तावन तक करीब दो साल गोवा की पुर्तगाली जेल में बिताए, जहां उन्हें कई परेशानियों का सामना करना पड़ा। पूरे गोवा में आंदोलन, सत्याग्रह और विरोध जोरों से चल रहा था, लेकिन पुर्तगाली इतनी आसानी से गोवा को छोड़ने के मूड में नहीं थे। फिर साल 1961 की एक घटना ने इस माहौल को पूरी तरह से बदल के रख दिया। नवंबर 1961 में पुर्तगालियों ने गोवा के मछुआरों पर गोलियां चलाई, जिसमें कुछ मछुआरों की मौत हो गई। उस वक्त भारत के रक्षा मंत्री कृष्ण मेनन और नेहरू जी ने आपातकालीन मीटिंग बुलाई और उस मीटिंग के बाद 17 दिसंबर 1961 को भारत ने 30,000 सैनिकों को operation vijay के तहत गोवा भेजने का फैसला लिया। भारत के सैनिकों ने गोवा की बॉर्डर में प्रवेश किया और सामने से भारत के सैनिकों को आता हुआ देख पुर्तगालियों ने वास्को के पास एक पुल उड़ा दिया। फिर भी 36 घंटों तक जमीनी, हवाई और समुद्री हमले हुए, लेकिन भारत ने आखिरकार पुर्तगालियों के अधीन रहे गोवा को अपनी सीमा में मिला लिया। और पुर्तगाल के गवर्नर जनरल वसवाई सिल्वा ने भारतीय सेना के प्रमुख पी एन थापर के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। वह दिन था 19 दिसंबर 1961। तब से गोवा के लोग हर साल 19 दिसंबर को goa mukti divas के रूप में मनाते हैं। उस दिन से गोवा, दमन और दीव भारत के केंद्र शासित प्रदेश बने। लेकिन 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी में गोवा को दमन एंड दीव से अलग करके भारत का 25वां राज्य बना दिया गया।
यानी हम कह सकते हैं कि operation vijay गोवा की आज़ादी का अंतिम पड़ाव था, जिसकी चिंगारी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने 1946 की गर्मियों में जलाई थी। इस तरह डॉक्टर लोहिया का आज़ाद गोवा को देखने का सपना तो पूरा हुआ, लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह से वो चाहते थे। गांधी जी की तरह लोहिया भी चाहते थे कि गोवा की आज़ादी सत्याग्रह और अहिंसा से मिले, ना कि बंदूक की ताकत से। यदि गोवा की आज़ादी का श्रेय किसी एक व्यक्ति को देना हो तो वो है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जिन्होंने गोवा की आज़ादी के मुद्दे को राष्ट्रीय स्तर का मुद्दा बनाया और इस तरह गोवा भारत का हिस्सा बना। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लेकर के आपकी राय क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।